हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं महेश स्वागत करता हूं आपका अपने परिवार Aim With Us में। तो चलिए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग SSC CGL 2024 देने वाले हैं तो ये सेशन इंपॉर्टेंट है। देखिए हम लोग क्या कवर कर रहे हैं, तो मैथ स्पेशल हमारी पीवाईक्यू सीरीज चल रही है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और इसमें भी हम लोग कवर कर रहे हैं लेटेस्ट टीसीएस बेस जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वही हम लोग कवर कर रहे हैं। तो चलिए सेशन हम लोग क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। ये क्वेश्चन आप लोग देखिए, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सीपीओ 2024 में पूछा गया है और, और बहुत ही फ्रिक्वेंटली ये क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। तो चलिए इसका हम लोग सोल्यूशन देखेंगे। तो आइए क्वेश्चन हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं। देखिए थोड़ा सर्दी खांसी जुकाम हो गया है तो आप लोग इतना तो मैनेज कर ही सकते हैं। तो देखिए क्या लिखा गया है, एक सब्जी विक्रेता ने उन्नीस रुपये प्रति केजी की दर से 100 केजी आलू खरीदे और गाड़ी भाड़े पर देखिए 100 रुपये खर्च कर दिए। उसने 60 केजी आलू 50% के लाभ पर और शेष माल का आधा हिस्सा 40% के लाभ पर बेचा। इसके बाद उसने बचे हुए आलूओं में से बचे हुए आलूओं में से आधे आलू 25% के लाभ पर बेच दिया। 42% का समग्र सामग्री लाभ, समग्र पर सॉरी टोटल लाभ, आप लोग ऐसे समझिए टोटल 42% का लाभ प्राप्त करने के लिए बचे हुए आलूओं को बेचते समय कितने लाभ प्रतिशत का लक्ष्य रखना होगा उसे। देखिए इस सवाल को लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है। अगर आप लोग बेस्ट अप्रोच लगाना चाहते हैं तो वही मैं बताऊंगा जिसके लिए आप लोग यहाँ पे आए हैं। तो आप लोग ऐसे समझिए, देखिए ये जो दिया है ना, इस लाइन का कोई मोल नहीं है। आप लोग ये समझिए, ये आपको गुमराह करने के लिए, फंसाने के लिए दिया गया है। तो आप लोग ऐसे समझिए, टोटल ये 100 केजी है, आप लोग ऐसे समझिए टोटल 100 केजी है ना, ये आपका क्या हो जाएगा, ये 100 केजी हो जाएगा। अब इसमें से 60 केजी को 50% के लाभ पर, तो सीधे सीधे आप लोग 50 लिखिए। बचा कितना, 40, 40 का आधा कर देंगे कितना आ जाएगा, 20, 20 को कितने पे बेच रहा है तो 40% के लाभ पर, तो बस 40 लिखिए। अब बचा कितना बचा, देखिए 60 20 जोड़ देंगे 80, कितना बचा 20, 20 का आधा कर देंगे 10, 10 को कितने पे बेच रहा है 25% के लाभ पर, और रिमेनिंग कितना बचा है 10। और यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, एक डब्बा खाली इस तरह बना लेना है। और ओवरऑल क्या बोला गया है, तो ओवरऑल इसे क्या चाहिए, 42% का लाभ चाहिए, तो आप लोग सीधे सीधे 42 लिखिए। अब आप लोगों को क्या करना है, अब ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग ऐसे समझिए, देखिए सबसे पहले कैलकुलेशन को अगर आप लोग इजी बनाना चाहते हैं तो जो डिवाइड हो रहा है उसको हम लोग डिवाइड कर लेते हैं। देखिए ये जीरो से ये एक जीरो कट जाएगा, इधर भी जीरो है और इधर भी जीरो है। उम्मीद करता हूँ कि इतना समझ में आ गया होगा। अब आप लोग सब सोचिए आपको क्या करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे देखिए यहाँ पे 6 लिखा है और यहाँ पे 2 लिखा है और यहाँ पे 1 हो गया और यहाँ पर भी 1 है। जैसे अगर ऐड कर देंगे तो 6 2 8, 8 1 9, 9 1 10 हो जाएगा। अब ओवरऑल ये 10 हो रहा है तो यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, 10 से गुणा कर देंगे। जैसे अगर आप लोग 10 से गुणा कर देंगे तो ये वैल्यू कितना हो जाएगी, 420 हो जाएगी। उम्मीद कर रहा हूँ कितना समझ में आ गया होगा। अब आप लोग सिंपल सा कुछ नहीं करना है। देखिए ये 50 लिखा है, इसका इसमें गुणा करना है, 40 का 2 में गुणा करना है, 25 का 1 में गुणा करना है।
तो जैसे 50 का अगर आप लोग 6 में गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये 300 आ जाएगा। आप प्लस 40 का 20 में गुणा कर देंगे तो 80 आ जाएगा। और प्लस अगर आप लोग 25 का क्या कर देंगे, 25 का अगर एक में गुणा करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, 25 आ जाएगा। और यहाँ पे आप लोग सोचिए यहाँ पे क्या है, हमारा खाली डब्बा इस प्रकार है। अगर आप लोग 380 25 अगर ऐड कर देंगे तो आप लोगों को कितना मिल जाएगा, ये सोचिए 405 मिलेगा। अब प्लस यहाँ पे हमारा क्या बचा है, खाली डब्बा बचा है। और ओवरऑल हमें क्या करना है, 420 लाना है। अब आप लोग बताइए कौन ऐसा स्टूडेंट होंगे जो अब इसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे। देखिए यहाँ पे 400 है, यहाँ पे 405 है और यहाँ पे खाली डब्बा है। ओवरऑल हमें 420 बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जाहिर बात है अगर 15 यहाँ पे रख देंगे तो 420 बन जाएगा। तो इसका राइट आंसर कितना आ जाएगा, उसे 15% का क्या करना पड़ेगा, लाभ रखना पड़ेगा, तभी ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि इतना समझ में आ गया होगा। कुछ लोग कहेंगे सर ऐसे नहीं कर पाएंगे, कोई और तरीका बताइए। तो इससे हमें नहीं लगता है कि इससे बेस्ट तरीका हो सकता है। देखिए इस सवाल को लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है, ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं हो सकता है, हो भी सकता है, लेकिन आप लोग अगर दूसरा इसमें अप्रोच लगाएंगे तो आप लोगों को ज़्यादा कैलकुलेशन भी करना पड़ेगा। वैसे ये सवाल आप लोग ऐसे समझिए, सीधे आप लोग एक मेथड याद रखे रहिए। इस सवाल को आप लोग जैसे पढ़ेंगे आप लोग तुरंत हिट करके आप लोग लगा सकते हैं, समझ रहे हैं। तो बस इस सवालों को देखिए, जितना मैं टीसीएस के क्वेश्चन इस समय करवा रहा हूँ, आप लोग एक अलग से कॉपी बना लीजिए, तभी आप लोग मैथ में कुछ अच्छा कर पाएंगे। क्योंकि देखिए वही क्वेश्चन ले रहा हूँ जो हमें लगता है कि आप लोग जिसमें फंस सकते हैं, जो आप लोगों को कहीं भी किसी भी चैनल पर नहीं करवाया जाता है, वही चीज़ मैं यहाँ पर आप लोगों को करवा रहा हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि इतना समझ में आप लोगों को आ गया होगा। अगर आप लोग एक और बात देखिए, अगर आप लोग वैसे नहीं लगाना चाहते हैं तो देखिए यहाँ पे सीधे सीधे आप लोगों को 60 लिखना है, यहाँ पे 20 लिखना है, यहाँ पे 10 लिखना है, यहाँ पे 10 लिखना है। अब अब ओवरऑल हमें देखिए बयालीस परसेंट का लाभ प्राप्त करना था। टोटल यहाँ पे 100 है, 100 का बयालीस परसेंट निकाल देंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, यहाँ पे बयालीस परसेंट आ जाएगा। 100 का बयालीस परसेंट निकाल देंगे तो सॉरी यहाँ पे कितना मिल जाएगा, बयालीस मिल जाएगा। तो आप लोगों को बयालीस रखना है। अब देखिए ये 60 का अगर पचास परसेंट निकालेंगे तो आपको कितना मिलेगा, 30 मिल जाएगा। बीस का अगर चालीस परसेंट निकालेंगे तो आठ मिल जाएगा और दस का अगर पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो ढाई मिल जाएगा। अब देखिए ओवरऑल हमें बयालीस बनाना है तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जाहिर बात है यहाँ पे वन पॉइंट फाइव अगर ऐड कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, जैसे गुणा कर देंगे तो पंद्रह आ जाएगा, वैसे भी आ जाएगा। लेकिन सीपीओ में आंसर कितना दिया था, देखिए हमारा आंसर तो पंद्रह परसेंट आ रहा है, इसी पंद्रह परसेंट को डेसिमल में लिख दिया था, जैसे गुणा कर देंगे तो जीरो पॉइंट वन फाइव परसेंट आ जाएगा। तो ये ऑप्शन दिया था, चाहे ये लिखिए चाहे पंद्रह परसेंट लिखिए, ये क्या हो जाएगा हमारा सही हो जाएगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि इतना समझ में आ गया होगा। तो चलिए तब तक के लिए नमस्कार, जय राम जी की।